Hello everyone, good evening, welcome to your own channel English lovers. मेरा नाम है सत्येंद्र सिंह और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आज की इस झकास और दमदार वीडियो में। दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा मुझे जो कमेंट्स आते हैं उन्हीं को लेकर मैंने आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाई है कि English जब भी आप लिखने की कोशिश करते हो, ऐसी बहुत सी कॉमन मिस्टेक्स आप लोग करते हो जो कि आपको पता नहीं होता कि इसका सही जो है वो स्पेलिंग क्या होगा। देखा, छींक आ गई। तो <laughs> शुरुआत जो की है हमने, वो हमने स्नीजिंग के साथ की है, ठीक है। तो जो मैंने स्नीज किया है उसका देखते हैं आज क्या असर होता है। कहते हैं ना, छींकना एक सुपरस्टिशन माना जाता है कि थोड़ा सा कोई काम शुरू करने से पहले छींक दो तो वो सही नहीं होता। तो देखते हैं, चलिए। All the examples in my name haven't you sir. अरे वाह दिव्यांश, रुक जा, ऐसे सबके नाम पे <laughs> लिखने लग गया ना मैं, पता है ना क्या बन जाएगा। चलिए, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो शुरू करेंगे हम आज की क्लास, जल्दी ही, जल्दी से जुड़ जाइए और जो भी जुड़ चुके हैं वो एक बार लाइक कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। फिर हम शुरू करते हैं आज की क्लास। गुड इवनिंग आप सभी का। Thank you Isha, Asif, Sanjay, artist, H V games, Vandana Sharma, Gulam, गुला, गुलामुला, मतलब मुझे नाम सॉरी आपका लेना नहीं आ रहा, ठीक है, फिर भी आप समझ गए ना, आप ही का नाम लिया है। चलिए तो जल्दी से जुड़ जाइए, शुरू करते हैं आज की स्पेलिंग क्लास। तो दोस्तों आज जो पहला मैं आप लोगों को स्लाइड दिखाऊंगा वहीं से आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि आज की इस वीडियो में इतना खास क्या है आप सबके लिए। बस आप लोगों को एक वादा करना होगा कि एंड तक इस वीडियो को देखेंगे तो आपकी जितनी भी स्पेलिंग की मिस्टेक्स होती हैं, मोस्ट ऑफ देम, ज्यादातर जो मिस्टेक्स हैं वो आज के बाद नहीं होंगी। ऐसे हम बहुत ही अच्छे अच्छे रूल्स और फंडे आज क्लियर करेंगे, ठीक है। चलिए, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये सुंदर सा मुखड़ा चेहरा आज क्या हो चुका है। तो आज Spelling Mistakes की हमारी ये वीडियो है और ये वीडियो आपको देखना है। सबसे पहले, सबसे पहले आप देखिए मैं कैसे आप लोगों को शुरुआत से समझाने वाला हूं, है ना। समझ आ रहा है ये सब? तो ये आवाजें, सबसे पहले आप एक बात बताइए, स्पेलिंग का मतलब क्या होता है? या तो आपने कहीं पर पढ़ा हो उस शब्द को और वो सुनकर, वो शब्द को याद करके आप वैसे का वैसा लिखने की कोशिश करते हो, तो वो तो आपका होगा प्रैक्टिस से। लेकिन दोस्तों कई बार जब डिक्टेट करता है टीचर या कोई भी कि भाई मैं English बोल रहा हूं तो इसको नोट डाउन कर ले, तो वहां हमारी बड़ी Spelling Mistake होती है, क्योंकि कई बार हमें सही प्रोनाउंसिएशन नहीं पता होता और कई बार कुछ रूल्स ऐसे होते हैं, कुछ साइलेंट लेटर्स होते हैं जिनका आइडिया हमें नहीं होता। तो आज हम रूल्स भी करेंगे, साइलेंट लेटर्स भी करेंगे और ये जो हमने लिखा है इसको भी एक बार समझ लेते हैं। तो सबसे पहले आप सबको ये पता है कि ये जो है आप देख रहे हैं ए बी सी डी, ये कितने लेटर्स होते हैं टोटल? 26 लेटर्स होते हैं। हाँ या ना? 26 लेटर्स होते हैं ना, ये सबको पता है। और ये 26 जो लेटर्स होते हैं इनमें होता पता है क्या, आवाजें निकलती हैं कुछ, मतलब ये कॉम्बिनेशन जो बन जाते हैं, ए के साथ बी जुड़ गया या बी के साथ ओ जुड़ गया, तो ये कुछ कॉम्बिनेशन बन जाते हैं। ये आपस में जुड़ के क्या करते हैं, 44, 44 तरह की क्या निकालते हैं दोस्तों, साउंड निकालते हैं। क्या निकालते हैं? साउंड निकालते हैं। तो 44 साउंड निकलती हैं, 44 टोटल। और इनमें भी क्या है, आपको पता है हमारे वावल कौन कौन से होते हैं। वावल होते हैं दोस्तों ए ई आई ओ यू, ये हमारे पांच वावल होते हैं। और ये पांच वावल आपस में ही जुड़ के पता है क्या करते हैं, ये 20 आवाज निकालते हैं। तो मैं आप लोगों को सिर्फ इतना समझाना चाह रहा हूं, जो आवाजें हैं जो निकलती हैं उन्हीं से ही शब्द बनते भी हैं और उन्हें ही सुनकर शब्द लिखे जाते हैं, ठीक है। तो अगर किसी को लिंग्विस्टिक्स पढ़ना हो कि ये 44 टोटल साउंड्स कौन सी होती हैं, ये बोली कैसे जाती हैं, देखो ये हमारा जो गला है ना, इसमें वोकल कॉर्ड्स हैं, ठीक है। जो ये मुंह के अंदर पीछे बिल्कुल जीभ के पीछे ये जो हल्का सा मांस का टुकड़ा लटक रहा है ना, सारा रोल इसका है। इस छोटी सी बिंदी जो आप सबको दिखती है ना मुंह खोलते वक्त, आ करोगे तो पीछे एक हल्का सा मांस का टुकड़ा लटकता हुआ मिलेगा, तो सारा कमाल उसका है, वो सभी आवाजें निकालता है, ठीक है। तो कई बार वो काम करता है, कई बार वो नहीं करता। तो जब वो काम नहीं करता तो इस तरह की 20 आवाजें निकलेंगी, यानी कि आप उन्हें वावल साउंड बोलते हो, ठीक है। जब जो हवा आपके मुंह से निकलती है ना, वो बिना कोई ऑब्स्ट्रक्शन के, बिना किसी रुकावट के निकले, वो हमारी होती है वावल साउंड। इन पांच लेटर्स से निकलती हैं 20 आवाजें, और बची हुई 24 आवाजें ये जितने भी आपके 21 लेटर बच गए इनसे निकलती हैं। अब आप देखिए हर एक शब्द से कैसे कैसे आवाज निकलेगी। अगर इससे आप किसी का नाम बताने की भी कोशिश करोगे ना, आराम से बता पाओगे। कैसे बता पाओगे, ध्यान से देखिए। जो ए है, ये जब अकेला होता है तो आप इसको कह देते हो A for apple, B for boy, लेकिन जब भी ये किसी शब्द में इस्तेमाल होता है तो या तो इसकी आवाज अ बनती है या बनती है आ, ठीक है, या बनती है अ या आ। जैसे अ से एडमिट, एड्रेस, अग्री, है ना, और आ से क्या, आफ्टर, है ना, लाफ्टर, तो उसमें भी ए आता है। तो इस तरह से आपको ये चीजें मिल जाएंगी। अब जो बी है हमारा, वो अकेला बी ब की आवाज निकालेगा, और जो ये सी है ये स की भी आवाज निकालता है और क की भी निकालता है। स की कैसे, सर्कस हो गया, है ना, आ, साइकिल हो गया, और क से क्या बनेगा, कॉलेज हो गया, केमिस्ट्री हो गया। तो ये सभी हम करने वाले हैं आज, मैं इसीलिए बता रहा हूं। तो अब इनसे एक लेटर से जो आवाज निकलती है एक बार उसको सुन लो, ताकि आगे जो हम करेंगे वो आप लोगों को अच्छे से प्यार से समझ से आएगा, ठीक है। तो डी जो है उससे ड की भी आवाज निकलती है और द की भी आवाज निकलती है, ठीक है। इसी तरह जब मैं ई की बात करता हूं तो यहां ई की आवाज भी निकलेगी और ए की भी आवाज निकलेगी। जैसे एट निकली नहीं निकली, तो इसी तरह ई से क्या बनेगा, ईट। तो इस तरह मतलब आप बना सकते हो, कई बना सकते हो। एफ से हमारी फ की आवाज निकलती है। जो जी है इसे हम जी फॉर गोट बोलते हैं, इससे ग की भी आवाज निकलेगी, गार्डन, घ की भी आवाज निकलेगी, घोस्ट, ठीक है, ज की भी आवाज निकलेगी, जाइगेंटिक, है ना। इस तरह के बहुत वर्ड हैं। एच, तो इसे हम हैच बोलते हैं, इससे ह की आवाज निकलती है, होटल हो गया, ठीक है, आ, हम हम्बल हो गया, तो इस तरह के। तो जो आई है उससे ये ई की भी आवाज निकलेगी, बड़ी भी और ये छोटी, दोनों ही निकलती हैं इसमें। और जो ये जे है इससे ज की भी निकलती है और झ की भी निकलती है, ठीक है। तो ज से जग हो गया, ठीक है, झ से क्या हो गया आपका, आ, ज से क्या बनता है, जैलेंट बनते हैं, कई वर्ड बनते हैं, अभी ध्यान नहीं आ रहा। के फॉर काइट होता है तो क भी आवाज निकलेगी और इससे ख की भी निकलती है। क से काइट हो गया सिंपल, और ख से क्या हो गया, ये आवाजें क्यों आप बताओ बीच बीच में, आप अपने उन पर, अरे वाह झज्जर जज, हाँ तो ये निकल गई ना, तो ये झ की वही मेरे को झज्जर याद नहीं आ रहा था, वहीं पे अटक गया मैं। तो अब क की जो आवाज है वो ख से कौन कौन सी आवाजें निकलेगी बताओ, चलो बताओ बताओ। के से, के से कोई वर्ड स्टार्ट होता है और उसकी आवाज शुरू होगी ख, खो खो, अरे वाह, खान, अरे वाह, खरगोश, अरे हिंदी मत बोलो भैया, खड़ूस, खुशबू, खेल, अरे कोई English भी बोल देगा, हाँ English भी बोल दो, खंजर, खान, कुंदन, खाली, वाह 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 वाह, अरे वाह वाह, चलिए, खैरत, खो खो, शाबाश। किसी बंदे ने अब तक ये जो आवाज है ना ख वाली, ये नहीं बताई है। काइनेटिक, खुशी, खतरनाक, वाह वाह। अर्जुन ये स्पैम करना बंद कर दे, नंबर मैंने किसी को नहीं दिया अब तक, ठीक है, बंद कर।
खरगोश, खालिस्तान, ख्याल, अरे वाह, आज तो मजा आ रहा है सच में। बताओ कौन कौन, मतलब ये जो आवाज है ये हिंदी वाली जो ख है ये कैसे शुरू होती है क्या नहीं होती, ये बता दो। चलो वाह, अबू चौधरी ने सही बो, बोला है वैसे, है ना। खिलाड़ी, खतरा, खलनायक, किंगडम, खामोशी, खैरियत, ये हिंदी में है। नाइफ, उसमें क्या होता ही नहीं है। खत, खामोशी। <laughs> अर्जुन वो आपको उस पे ऐप पर मिल जाएगा, उसका मत सोचो। खजाना, वाह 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 वाह। चलिए, खाला, अरे सारे हिंदी के वर्ड बता रहे हो। तो इससे के से ख की भी आवाज निकलती है। आप सब ट्राई करते रहो, मुझे जैसे ही माइंड में क्लिक होगा मैं भी आप लोगों को जरूर बताऊंगा, ठीक है। खिलाड़ी, खत, सही बात, खरबूजा, सही बात है। सो जो एल है उससे ल की आवाज निकलती है, ठीक है। और उसके बाद जब एम की बात होती है तो इससे म की आवाज निकलती है। इसी तरह आप देखोगे ये कुछ ऐसे वर्ड हैं जिनसे सिर्फ सिंपल सी आवाज निकल रही है, ठीक है। जो एन है उससे न की निकलेगी, ओ है उससे ओ की भी निकलेगी, ठीक है, और ओ, ओ आवर, ठीक है। और ये क्या हो गया, ओ यानी कि ऑरेंज कह दो सिंपल सा, ठीक है। तो इस तरह की भी आवाज निकल सकती है। फिर प जो है उससे, पी जो है उससे प की भी निकलेगी और फ की भी निकलेगी, ठीक है। आप कहोगे फ की कैसे निकलेगी, फ्रेज निकल गई ना। तो इसी तरह के आपको बहुत से वर्ड मिल जाएंगे जहां पर ये आवाजें भी मिलेंगी, ठीक है। अब देखिए जो क्यू है उससे क्व की आवाज निकलेगी, क्योंकि मोस्टली क्यू के साथ क्या आता है, यू आता है। तो ये क्या बनाएगा, या तो क्वीन बनाएगा, ठीक है, क्यू बनाएगा, तो हमेशा ये क्व से शुरू होगा। तो आपको ये याद रखना पड़ेगा, ठीक है। प्रैक्टिस कर लो कि अगर किसी ने बोल दिया कि मुझे क्वेरी लिखना है तो क्यू के साथ यू जरूर आएगा, इसीलिए वो आवाज क्या निकलेगी, क्व की। इसी तरह आर से र की आवाज निकलेगी और एस से ये स, श और श, ये तीनों ही आवाजें निकलती हैं, ठीक है, ये तीनों ही आवाजें निकलती हैं। फिर है टी, तो टी से हमारा ट टमाटर वाला भी निकलेगा, त भी निकलता है और थ भी निकलता है, ठीक है। ट से आप टाइट, ठीक है, सिंपल, द से दिस, ठीक है, थ से थाई।
हो गया ना सिंपल। तो ये मतलब ऐसे वर्ड हैं जो मुंह पे रहते हैं हमेशा, आ जाते हैं, ठीक है। हाँ थाईलैंड, सही बात है। फिर है यू, तो यू को हम यू भी आवाज निकलती है और आ भी निकलती है। यू वाली कौन सी आवाज निकलेगी? यूनिवर्सिटी, ठीक है, यूनियन, और आ से क्या? अर्जेंट। तो ये बन गए शब्द, है ना। अब वी की बात आ जाती है, वो व से निकलता है। अगर आप आ, वी से कोई भी आ, इस्तेमाल करना चाहें, जैसे वेंगार्ड हो गया, नाम अगर लेते हैं तो वेनेसा हो गया, ठीक है, वेलवेट हो गया, तो इस तरह के जितने भी शब्द हैं वी से स्टार्ट होने वाले, व की ही आवाज निकलती है, ठीक है। फिर है डब्ल्यू, तो वैसे बोलने को तो ये डब्ल्यू है, और पता है इसको डब्ल्यू क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसमें दो यू जो है ना उनको जोड़ा हुआ है, इसीलिए इसको डब्ल्यू बोला गया है, ठीक है। इसके पीछे की कहानी भी सुन लो, ठीक है। दो यू को जोड़ दिया, वो डब्ल्यू बन गया। तो ये भी हमेशा क्या आवाज देगा? व की आवाज देगा। जैसे आप कहते हो वेलकम, तो ये कौन सी आवाज आई? व की। तो इंटरेस्टिंग है ना, वी और डब्ल्यू ये दोनों ही व की आवाज देते हैं, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है एक तरह से जानना, ठीक है। फिर है एक्स, ये हमेशा एक्स की आवाज देगा, चाहे आप एक्सरे की बात कर लीजिए या आप एक्स ट्री की बात कर लीजिए, एक्समस ट्री जो होता है। फिर है वाई, वाई जो है वो य की आवाज देगा, जैसे आप उसे येलो में बोल सकते हो। फिर ज, ये वैसे तो आपको पता है इसको जेड भी बोलते हैं और इसको जी भी बोलते हैं, और इनमें फर्क क्या है? जेड बोलते हैं यूके वाले, जी बोलते हैं अमेरिका वाले। तो हम इसको जो साउंड है उससे अगर देखें तो ज की साउंड आती है, ज, जैसे जू। तो आपको ये पता चल गया ना कि कैसी कैसी हमारी इनसे आवाजें बन सकती हैं, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं आ, आ, नहीं नहीं, हम इसको आगे लेकर चलते हैं। अभी कहां गया? अब अब आपको यहां पर मुझे ये बताना पड़ेगा कि ये जो हमारी कॉमन Spelling Mistakes हैं तो इनमें से कौन सी सही है, कौन सी गलत है, ठीक है, और हम कहां कंफ्यूज होते हैं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को वो बताना चाहूंगा। पहली बात, कौन कह रहा है भाई? गौरव यादव। देखो गौरव, सबसे पहली बात आप ये समझो, अब तक जो मैंने एबीसीडी करवाई थी तो जितनी हिंदी में, यानी कि जब हम प्रोनाउंस करेंगे तो चाहे English में बोलो या हिंदी में बोलो, जो आवाजें निकलती हैं वो आवाजें मैंने लिखी थी कि ए से कौन सी निकलेगी, बी से कौन सी। तो इस वीडियो को दोबारा देख लेना। एक रूल होता है, थ्री टाइम्स का रूल होता है। अगर कोई टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है और मुश्किल भी है तो उसे तीन बार देखना चाहिए, तब वो अच्छे से समझ में आता है। देखिए दोस्तों, इसे हम क्या बोलते हैं, इसका मतलब होता है उच्चारण।
उच्चारण करना, उच्चारण करना यानी कि प्रोनाउंस करना, इसे हम क्या बोलेंगे? प्रोनाउंस। क्या बोलेंगे? प्रोनाउंस। लेकिन जब मैं इसको इसके साथ टी आई ओ एन जोड़ देता हूं तो क्या हो जाता है दोस्तों? ये जो ओ है बीच वाला ये गायब हो जाता है और सही सही उच्चारण उसकी क्या बनती है English? प्रोनाउंसिएशन। इसको तो हम बोलेंगे प्रोनाउंस करना, किसी भी शब्द को प्रोनाउंस करना यानी उसका उच्चारण करना। लेकिन जो ये पूरा प्रोसेस है, ठीक है, शब्दों का उच्चारण करना, ये एक जो विधि है, जो प्रोसेस है, उसे बोला जाता है प्रोनाउंसिएशन, उसे प्रोनाउंसिएशन नहीं बोला जाता। तो जैसा बोला जाता है वैसा ही लिखा गया है। तो देखिए ये है P R O N U N, इस पर ध्यान रखिए, यहां पे जीरो नहीं है। तो ये क्या बना? प्रोनाउंसिएशन। क्या बन गया दोस्तों? प्रोनाउंसिएशन। ठीक है, तो ये याद रखना। ये मैंने ऐसी कॉमन मिस्टेक्स लिखी हैं जो बहुत लोग गलत करते हैं बोलने में, और जब बोलोगे गलत तो सही कैसे लिखोगे। तो अगर आप देखो, अगर आपने इसको देखकर कि प्रोनाउंस तो सर ने बोला था, फिर यार प्रोनाउंस के आगे टी आई ओ एन लगा दो, प्रोनाउंसिएशन बन गया। यहीं पे लोग गलती करते हैं बोलने में भी और लिखने में भी। तो अगर आप इसको बोलोगे प्रोनाउंसिएशन, तो जब आप लिखोगे तो आपको पता है ये नन है, एन यू एन, ना कि एन ओ यू एन। तो ये बनता है प्रोनाउंसिएशन। क्लियर है? चलिए अब करते हैं ये बादाम। बादाम की English क्या होती है दोस्तों? ये होती है, क्या होती है? बादाम की English होती है ये। और इसे क्या बोला जाता है? इसे बोला जाता है, इसे बोला जाता है, जल्दी बताइए, इसे बोला जाएगा आमंड। आमंड। तो ये जो एल है ना, ये वाला, ये साइलेंट है। क्या है दोस्तों? साइलेंट है। एल इसमें साइलेंट हो गया। तो इसीलिए हम बचपन से क्या गलती करते हैं, जब भी बादाम का नाम आता है हम बोलने लगते हैं अरे हाँ बादाम की English आती है मेरे को, आलमंड होती है, आलमंड। अरे भाई आलमंड नहीं होती, आमंड। क्या बोलोगे? आमंड। ठीक है, तो ये दिक्कत होती है। और एक ये तो दोस्तों फिटकड़ी, फिटकड़ी जो होती है ना सफेद कलर की, जो मतलब ब्यूटी प्रोडक्ट्स में भी यूज होती है, है ना, और गंदे पानी में डाल दो तो पानी की सारी गंदगी सोख लेती है। साइंस के स्टूडेंट्स को ज्यादा पता होगा इन चीजों के बारे में। तो ये जो है ये डाइंग में भी यूज होती है इंडस्ट्री में। ये फिटकड़ी आपने सुना बहुत होगा, उसे English में क्या बोला जाता है? एलम। यहां मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये भी A L M O N है और ये भी ए एल है, लेकिन ये यहां पर एल साइलेंट है, लेकिन यहां पर बोला जाएगा। तो आप कंफ्यूज जहां होते हो वो चीजें मैं आपको दिखा रहा हूं, कंपेयर कर रहा हूं, कंपैरिजन कर रहा हूं। ये देखो कंपैरिजन है पूरा, प्रोनाउंस, प्रोनाउंसिएशन, आमंड, एलम, ये बन गया एलम यानी फिटकड़ी। याद रखना इस चीज को। अब यहां पे देखिए ये भी सी से स्टार्ट हो रहा है और ये भी सी से स्टार्ट हो रहा है, हाँ या ना? तो इसको तो मैं बोलूँगा केमिस्ट्री। क्या बोलूँगा? ये बन गया केमिस्ट्री, है ना? बोलने में कैसा आएगा ये? केमिस्ट्री। लेकिन ये जो है ये कैरकस बनेगा क्या? इसको हम कैरकस बोलेंगे? नहीं बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे सर्कस। यहां मैंने एस इसीलिए लगाया ताकि आप सब समझ जाएं कि ये जो सी है ये किसका काम कर रहा है, एस का काम कर रहा है। तो ये हमेशा ये चीजें याद रखना, ये मिस्टेक्स बहुत ज्यादा करते हैं लोग। उसके बाद यहां देखो, प्यार से देखो, ध्यान से, एक तो मैंने ये लिखा बिलीव, यहां पर ये देखो, ये जो है, ये जो है, आप लिखते हो ना कई बार बिलीव की स्पेलिंग, फिर कंसीव की स्पेलिंग, फिर रिलीव की, रिसीट की, तो इनमें मिस्टेक क्यों होती है? तो अगर मैंने बोला विश्वास, है ना, विश्वास की English होती है बिलीव करना, आप कहते नहीं हो कई बार, अरे दिन रात रटते हैं लोग, यार मेरा विश्वास कर, believe me, believe me, believe me. लेकिन जब बिलीव लिखने की बात आती है तो दिमाग दो बार सोचेगा कि आई पहले आएगा या बाद में आएगा, और वो देखो कहां आता है, आई पहले आ रहा है। लेकिन यहां पर ये जो शब्द है जिसका मतलब होता है धोखा देना, धोखा देना, उसे हम बोलते हैं डिसीव। यहां पर क्या है, यहां पर आई ई नहीं है बल्कि ई आई है। क्या है? ई आई है। तो यहां से आप लोगों को समझ आ रहा है कि आप मिस्टेक कहां करते हो, कहां मिस्टेक करते हो। और ये एक रूल है दोस्तों, और ये रूल भी अब हम करने वाले हैं। ये कॉमन मिस्टेक्स जो स्पेलिंग की करते हैं वो आप लोगों को दिखानी बहुत जरूरी थी। अब आ जाते हैं यहां पर, ध्यान से देखिएगा प्यार से। ये है एस सी, ये हमारी क्या होती है? कैंची। कैंची की English क्या होती है? सीजर्स। तो ये जो हमारा एस है ये क्या है? साइलेंट है। ये जो एस है ना, सीजर्स यानी कि कैंची, उसमें एस शुरू का साइलेंट है। लेकिन जब मैं यहां पर आता हूं, इसे मैं बोलता हूं, अ, पैमाना होता है ना नापने का, उसे बोला जाता है स्केल। यहां पर साइलेंट नहीं है भाई, ये तो एस बोला जाएगा, स्केल हो गया है ना। तो आप सोचो कि पहला शब्द के बाद सी आया है, यहां भी एस के बाद सी आया, तो यहां तो ये बना स्केल, लेकिन यहां पर बना ये सीजर्स। क्या बना दोस्तों? सीजर्स बना। तो इसका भी क्या है, एक रूल है। क्या समझे? रूल है, और वो अभी करते हैं। अब लास्ट में आ जाओ, जब आप सिंगुलर से किसी को प्लूरल बनाते हो, यानी एक वचन से बहुवचन बनाते हो, ठीक है, तो आपने कई बार ये रूल कहीं छोटे मोटे पढ़े होंगे, भाई लास्ट में वाई आए ना उसको हटा दो और जब उसका बहुवचन बनाओ यानी प्लूरल बनाओ तो आई ई एस लगा दो। ऐसा नहीं है, इसका भी रूल है। क्यों? क्योंकि देखो लास्ट में क्या आया, वाई, खिलौना यानी कि टॉय, इसका मैं बहुवचन बना दिया, प्लूरल बना दिया, यानी एक से ज्यादा हो गए तो ये कहलाएंगे टॉयज, खिलौने, खिलौना टॉय, खिलौने टॉयज। तो ये लास्ट का वाई है, इस पे याद रखना। यहां पे मैंने सिर्फ एस लगाया, सिर्फ एस। यहां पे क्या हुआ, यहां पे बेबी यानी कि बच्चा, और उसका मैंने बहुवचन बना दिया बच्चे, तो यहां पे भी वाई है, लेकिन ये क्या बन गया, ये तो भैया कुछ अलग ही बला बन गई, आई ई एस जुड़ गया, वाई हट गया। तो यहां कंफ्यूजन होती है, तब आप लोग Spelling Mistakes करते हो, ठीक है। अब इसको दूर कैसे किया जाए, छूमंतर कैसे कर दें, अब करते हैं हम पटापट रूल, सटासट रूल। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, प्यार से। हो सकता है कि आज की ये जो क्लास है ये आपकी जिंदगी में बहुत बहुत महत्वपूर्ण यानी इंपॉर्टेंट साबित हो। और आपको अगर लग रहा है कि मैंने यहाँ पे मेहनत की है, मेरी कोशिश आप लोगों को पसंद आ रही है, तो एक बार लाइक जरूर कर दो यार, लाइक कर दो और शेयर कर दो, ये मेरी गुरु दक्षिणा होगी और मैं बहुत मोटिवेट फील करूंगा कि मैंने किसी का भला किया, मैंने बच्चों को कुछ सिखाया, ठीक है। तो लाइक कर दो सभी के सभी और शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जो सी है लेटर, ये कई बार स की साउंड आता है, कई बार क की साउंड, ये आवाजें क्यों बदलती हैं, इसका कोई ज्यादा जादू मंत्र वाला रूल नहीं है, सिंपल सा रूल है। क्या सिर्फ एक बात याद रखनी है आपको, अगर, अगर ये जो है सी, उसके बाद ई आई, आई आई या वाई आई, यानी सी के बाद ई आ जाए, आई आ जाए या वाई आ जाए, तो ये क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा दोस्तों, ये स बन जाएगा, ये स बन जाएगा एस। ये अगर कॉम्बिनेशन आपको पता याद रहा कि ई के साथ, आई के साथ और वाई के साथ अगर हम इस्तेमाल करते हैं सी का, वो क्या बन जाता है, आवाज, यानी बोलने में, लिखने में वही रहेगा, क्योंकि हम बोल के लिखते हैं ना, तभी तो Spelling Mistake होती है, तो ये स की आवाज आएगी। तो अगर आपको कोई कहता है सिटी, तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो आपको ये कह रहा है भाई एस आई टी वाई लिख दे, नहीं, उसका मतलब वही है सी आई टी वाई लिख दे। समझ आ रहा है, क्लियर है? चलिए फिर है देखिए, सी के बाद आई आ गया, सर्कस, ये भी स की साउंड है। फिर सी के बाद ई आ गया, सेंचुरी, ये भी स की साउंड है। और जो साइकिल हम चलाते हैं उसके बाद सी के बाद वाई आता है, तो इसीलिए हम इसे क्या बोलते हैं, साइकिल। समझ आ रहा है, मजा आ रहा है सबको?
मजा आ रहा है? वेरी गुड। चलिए अब तो ये तो हमने पढ़ लिया कि भाई जो स की आवाज निकालनी हो तो तो आ, सी के बाद क्या होना चाहिए, ई आई या वाई। लेकिन अगर ये ना हो तो क्या होगा, तो आवाज आएगी क की। कौन सी आवाज आएगी, क की या ख की। अब मैं जो बात कर रहा था वो मैं ये बात कर रहा था, ठीक है, कि ख आवाज कैसे निकलेगी, के के साथ एच कैसे जुड़ेगा, ये ख आवाज आएगी कैसे। देखिए सी को आप क कब बोलोगे, जब ई आई वाई के अलावा कोई भी शब्द आ जाए, जैसे क्लाउड, तो ये क्या बन गया, क्लाउड। सिंपल है, बादल बना या नहीं बना, क्लाउड यानी कि बादल, उसकी English होती है ये। फिर है कम्युनिकेशन, क्या बोलते हैं हम, कम्युनिकेशन, वो भी किससे शुरू होगा, क, कम्युनिकेशन, ठीक है। तो ये भी आवाज क्या बनी, कम्युनिकेशन, यानी कि विचारों का आदान प्रदान, व्यवहारिक जो भी बातचीत होती है उसका। फिर हम बात करते हैं ये, तो ये जो दो शब्द हैं ये हमें ख की आवाज देते हैं, जैसे कॉलेज, ये हमें आवाज देंगे। आप इसको कॉलेज नहीं बोलोगे, वो गलत हो जाएगा। आप कभी भी जो आप जाते हो ना कॉलेज में, हिंदी में आप इसको चाहे कॉलेज बोल दो, लेकिन जब English बोलोगे तो हमेशा क्या बोलना है, कॉलेज। और वैसे हिंदी में भी ये विश्वविद्यालय होता है, ठीक है, ये अंग्रेजों ने हमें चिपका दिया और हमने हिंदी और English ऐसे मिक्स कर दी तो हमने इसको कॉलेज बना दिया। ऐसा नहीं है दोस्तों, हमें इसको क्या बोलना चाहिए, कॉलेज। क्या बोलना चाहिए, कॉलेज। और ये क्या है, ये है खरेज, खरेज। और इसी तरह इसको भी आप क्या लिख सकते हो, कॉलेज, ठीक है। ये है इसकी सही प्रोनाउंसिएशन, यानी सही उच्चारण क्या है, इसका तो होगा कॉलेज और इसका होगा खरेज। क्या होगा, खरेज। समझ आ रहा है, क्लियर है, वेरी गुड। अब दोस्तों एक और रूल है स्पेलिंग का, बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, बहुत इंपॉर्टेंट। जो ये छोटे छोटे शब्द आप लोगों को कई बार मिलते हैं, ठीक है, फ्लाई हो गया, क्राई हो गया, बाय हो गया, तो आप सोचते हो कि इसके साथ जब आईएनजी लगाओगे तो कॉन्टिन्यूअस टेंस में आईएनजी तो लगेगा, तो वहां पर क्या रूल है, तो कोई भी ऐसा शब्द जहां पर लॉन्ग ई की साउंड आए, लॉन्ग ई की साउंड आए, वहां क्या होगा, आपने जो अभी किया था वो जो आई ई है वो हमेशा क्या आएगा, जो ई साउंड है वो आई ई बोला जाएगा। जैसे बिलीव, बोल के देखो, बिलीव, ठीक है, लॉन्ग ई की साउंड में आई ई आता है, ये याद रखो हमेशा, बिलीव। फिर है प्रीस्ट, प्रीस्ट यानी कि पुजारी, बिलीव विश्वास करना, प्रीस्ट यानी कि पुजारी। तो यहां भी देखोगे आई ई है वो आया हुआ है, यहां पे बिलीव है तो ये आया हुआ है। फिर है चीफ, यानी कि जो लीडर होता है ना, चीफ, वो भी क्या है, आई ई है, क्योंकि लॉन्ग ई साउंड है, लॉन्ग ई साउंड है, ये याद रखना। जैसे थीफ, चोर को हम क्या बोलते हैं, थीफ। आप ये नहीं बोलोगे थीफ, बोल के देखो, क्या आप कभी चोर को ऐसा बोलोगे थीफ? कभी नहीं बोलोगे, आप बोलोगे थीफ। आप कभी ये नहीं बोलोगे चीफ, चीफ बोलोगे नहीं, आप बोलोगे चीफ। बोल के देखा करो, उसी से पता चल जाएगा। जैसे ये है, आप इसको ये नहीं बोलोगे बिलीव, बिलीव नहीं बोलोगे, आप इसको बोलोगे बिलीव। याद रखना, सुनकर देखो। फिर प्रीस्ट नहीं बोलते कभी भी, आप बोलते हो प्रीस्ट, प्रीस्ट। तो लॉन्ग ई की साउंड आए तो आप समझ जाना कि आपको लगाना है आई ई। क्लियर है? समझ आ रहा है? मजा आ रहा है? लाइक और शेयर दनदनाते हुए चलने दो और ऐसे ही हम अंग्रेजी सीखते जाएंगे। ये है हाइजीन, हाइजीन, हाइजीन नहीं बोलोगे कभी भी, बोल के देखो, हाइजीन बोलोगे नहीं बोलोगे। तो ये जितनी लॉन्ग ई की साउंड है इसमें हमारा क्या आएगा, आई ई आएगा। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है, इसमें एक एक्सेप्शन क्या है, तो जितने भी ये शब्द हैं यहां पर सी नहीं है, सी की आवाज नहीं है, सी की आवाज नहीं है ना, तो सी की आवाज नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन जहां सी है, जैसे रिसीट है, सॉरी रिसीव है, है ना, तो वहां पर क्या करेंगे, वहां पर हम इसको ई आई में बदल देंगे। और वो कैसे बदला जाएगा, देखिए जहां पर सी है तो वहां पर ये कैसे, मतलब जहां सी को प्रोनाउंस किया जाता है, बोला जाता है, लॉन्ग ई के साथ सी है आपका, जैसे ई आई आ जाएगा उसमें। सीलिंग, जो छत होती है हमारी उसे क्या बोलते हैं, सीलिंग। तो आप समझ लो यार, स भी तो है, तो अगर सी आ गया तो ई आई जो है वो पलट के क्या हो जाएगा, जो आई ई है वो पलट के ई आई हो जाएगा। कॉमन सेंस से इतना याद रखो, जब लॉन्ग ई की आवाज आए तो हम आई से शुरुआत करेंगे, और जब ई जो है उसके साथ सी आ जाए तो वो अपनी जगह बदल लेगा, ई पहले आ जाएगा। लॉन्ग ई में आई पहले आएगा, बस इतना याद रखो। और सी आया तो पोजीशन पलट जाएगी। प्रैक्टिस करोगे तो ये बिल्कुल आ जाएगा। जैसे कंसीव, रिसीट, तो दोस्तों ये इतने कॉमन आपके जो डेली यूज के वर्ड्स हैं कि इनके बिना काम नहीं चल पाएगा, तो इनको आप लिखने की प्रैक्टिस करो। रिसीट, रिसीट है तो उसमें क्या है, स आया है तो ई पहले आ गया। कंसीव यानी कि जो आप धारण करते हो, कुछ लेते हो, ठीक है, कंसीव चाहे आप ज्ञान लेते हो, नहीं तो कहते हैं ना गर्भाधारण किया है किसी ने, कंसीव किया है, चौथा महीना चल रहा है, तीसरा महीना, तो उसे भी हम क्या बोलते हैं, कंसीव। सीलिंग छत, धोखा देना, डिसीव, यहाँ पे भी स आ गया तो याद रखो। तो जैसे ही आप सुनोगे ना डिसीव, तो आपने सोचा कि डी से तो डी बन गया, ठीक है, डी ई आ जाएगा, और फिर आपने सोचा कि स है तो सी लगा दो, फिर आप कंफ्यूज होते हो आई ई और ई आई में। तो लॉन्ग ई की साउंड है तो आई आ जाएगा, और अगर सी साथ है तो क्या होगा, पहले आ जाएगा ई आई, तो पहले ई आई। इसी तरह रिसीव यानी कि प्राप्त करना, रिसीट ये दोबारा लिख दिया, यानी कि जो आपको रसीद मिलती है उसे हम English में कहते हैं रिसीट। और यहां पर ये जो पी है ये दोस्तों साइलेंट रहेगा, ये याद रखना, ठीक है। ये रूल भी मैंने आगे करवाया है साइलेंट लेटर्स में, फिर भी यहां पर समझ लो। अब कुछ इसके एक्सेप्शन भी हैं दोस्तों। जब हम बात करते हैं डेफिशिएंसी की, तो हालांकि इसमें सी है लेकिन फिर भी आई पहले आया है, तो ये दो या तीन वर्ड्स हैं, ये आप याद कर लो क्योंकि एक्सेप्शन बहुत कम होते हैं, ठीक है। और जो मेन जो डेली यूज के आप वर्ड्स करते हो वो जो स्पेलिंग है वो इन रूल्स के अकॉर्डिंग चलेंगे। जैसे साइंस है, अब हो सकता है शायद ही कोई बच्चा हो जिसको विज्ञान का अंग्रेजी में मतलब ना पता हो कि साइंस क्या होता है, तो साइंस अगर आपने एक बार देख लिया तो आपको समझ आ जाएगा उसकी स्पेलिंग यही रहेगी, ठीक है। प्रोफिशिएंट है, उसमें सी है लेकिन फिर भी आई ई आया है। इसी तरह ये जो लॉन्ग ई है इसमें भी एक दो बार पलटी हो जाती है। जैसे हमारा जो प्रोटीन है ना वो किसी की नहीं सुनता, ठीक है, तो जो प्रोटीन है उसमें सी नहीं है फिर भी ई पहले आता है। इसी तरह वियर्ड, तो वियर्ड ही अपने आप में शब्द ही अजीब है, तो ये अजीब शब्द भी क्या करता है, ये ई के बाद आई आएगा, चाहे लॉन्ग ई हो, इसको फर्क नहीं पड़ता। तो ये कुछ एक्सेप्शंस हैं, इनको आप याद रखो, उसके बाद स्मूथ चलेगी आपकी जर्नी। अब ये अगर आप लोगों ने समझ लिया तो देखिए आपकी लाइफ कितनी आसान हो जाएगी। अब ये देखो, ये रूल बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप एक वचन से, एक वचन से किसी भी चीज को बहुवचन बनाते हो, यानी कि सिंगुलर से प्लूरल करते हो तो उसके कुछ रूल्स हैं जो आपको लिखने में बड़ी दिक्कत देते हैं, ठीक है। तो आप सुन तो लेते हो कि हाँ भाई इसका सिंगुलर ये है और इसका प्लूरल ये होना चाहिए, लेकिन आपको फिर भी पता नहीं होता। तो लेकिन ये देखिए, शब्द जो भी खत्म होंगे एस से, डबल एस से, सी एच से, एस एच से, जेड से या एक्स से, ये जितने भी शब्द हैं, अगर कोई भी शब्द अंग्रेजी में इन दो लेटर्स के साथ खत्म होता है तो उसका जब आप प्लूरल बनाओगे, सिंगुलर से प्लूरल, तो क्या होगा, उसके साथ ई एस जुड़ जाता है। क्या जुड़ता है? ई एस जुड़ जाता है। कैसे? एग्जाम्पल देखो, जो ये बस है, बस में ये जो लास्ट का एस है, ये देखिए यहां पर, तो ये क्या बन जाएगा? बसेस, ठीक है। इसी तरह ये जो किस में डबल एस है, लास्ट का, लास्ट का डबल एस किस में क्या होता है, उसके साथ ई एस जुड़ जाता है, क्योंकि ये रहा रूल। फिर है सी एच, जैसे बेंच में सी एच लास्ट में आता है तो इसके साथ क्या जुड़ जाएगा, जब इसका प्लूरल बनाएंगे तो बेंचेस जुड़ जाएगा, सिर्फ ई एस जुड़ जाएगा। तो आप ये प्रैक्टिस करके देखो दोस्तों, तभी मजा आएगा और तभी आप लोगों को समझ में आएगा। अब जो ये डिश का एच है, जो कि यहां पर एस एच है, तो ये एस एच का डिश का अगर हम प्लूरल बनाएंगे वो क्या जुड़ जाएगा, ई एस जुड़ जाएगा और ये डिशेस बन जाएगा। तो आप भी ऐसे कई वर्ड्स को देखिएगा जिनको आप क्या कर सकें, आप सिंगुलर से प्लूरल कर सकें। फिर क्विज, जो कि लास्ट में जी साउंड है, अगर जी है इसका अगर प्लूरल करेंगे तो भी ये क्या बन जाएगा, ई एस जुड़ जाएगा, ठीक है। फिर है बॉक्स, तो ये क्या है, एक्स, तो इसके साथ क्या जुड़ जाएगा, इसके साथ भी ई एस जुड़ जाएगा। समझ आ रहा है दोस्तों, समझ आ रहा है दोस्तों? अगर यहां पर कोई इधर उधर की बातें करेगा आ, तो देखिए ब्लॉक किया जाएगा, ठीक है। सभी का एक ही मकसद होना चाहिए। हाँ, अभी एक दोस्त ने सही किया, फॉक्स का क्या बनेगा, फॉक्सेस, ठीक है। तो आप ऐसे प्रैक्टिस करो ना, ऐसे प्रैक्टिस करो। देखो अगर दोबारा किसी का ऐसा कोई भी मैसेज मुझे दिखाई दिया, यार आप एक बात बताओ यार, अब मैं यहां पर ध्यान दूं कि भाई इतने अच्छे बच्चे हैं, ठीक है, उनके माँ बाप ने इतने अच्छे संस्कार दिए हैं कि वो पढ़ाई पर ध्यान दे रहे हैं रात के साढ़े नौ बजे मेरे साथ यहाँ पर, तो मैं उन लोगों को कुछ ज्ञान देने की कोशिश कर रहा हूँ और उसी बीच में एक आधा मतलब ऐसा आ, मतलब वो कहते हैं ना, फ्री टाइम में पैदा हुआ इंसान आ जाता है जो मतलब आ, इस्तेमाल क्या बोलने कुछ लायक नहीं रहता। अरे किस किस को ब्लॉक करें भाई, ब्लॉक कीजिए सर जी, ब्लॉक कीजिए। अरे किसको ब्लॉक करो, अब एक काम करो, अब किसी का भी फालतू का कोई मैसेज दिखाई दिया किसी को लेकर, मैं ब्लॉक कर दूँगा परमानेंट, ठीक है। हाँ संगीता यादव, ये पॉइंट आपका सही है कि जेड के साथ एक्स्ट्रा यहाँ पे जी इसीलिए आया है क्योंकि इसका ये अपना रूल अलग से है, ठीक है। तो कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं, वो हमें याद रखनी पड़ती हैं, ठीक है। तो देख लो अभी यहाँ पर ना आ, बकवास मत करो, अपना पढ़ाई कंटिन्यू कर लो, क्यों बाकी इतने 700-800 लोगों का आप टाइम खराब कर रहे हो, ठीक है। चलिए फिर अगला रूल क्या कहता है कि अगर कोई भी शब्द वाई से खत्म होता है, वाई से खत्म होता है लेकिन उससे पहले कोई वावल आ जाता है, यानी कि कोई भी वर्ड है वो वाई से खत्म हो रहा है लेकिन उससे पहले क्या आ जाता है, उससे पहले आ जाता है वावल साउंड, वावल आ जाता है। वावल क्या होता है, ए ई आई ओ यू. तो ये पांच ही तो अक्षर याद रखने हैं। तो वाई से पहले अगर इन पांचों लेटर्स में से कुछ आ गया तो क्या होगा, तो आपका सीधा एस जुड़ेगा और कुछ भी नहीं जुड़ेगा। जैसे टॉय का टॉयज बन जाएगा, बॉय का बॉयज बन जाएगा, क्योंकि वाई से पहले ओ है, वाई से पहले यहां पर ओ है। लेकिन अगर ऐसा नहीं है, अगर वाई से पहले कोई भी शब्द है इन वावल लेटर्स को छोड़कर, तो क्या होगा, आई ई एस जुड़ता है, वाई को हटा के। तो यहां जैसे बेबी है तो वाई हट जाएगा, आई ई एस जुड़ जाएगा। क्या जुड़ जाएगा, आई ई एस। कंट्री है, वाई हट के क्या बन जाएगा, आई ई एस जुड़ जाएगा। तो दोस्तों ये कितनी काम की बातें हैं, है ना, कितनी काम की बातें हैं, ये आप लोगों को कितना काम देंगी, सारी जिंदगी आप लोगों की English इन्हीं रूल्स के ऊपर ही चल रही है। और अभी तो साइलेंट लेटर्स भी करवाने हैं मैंने, ऐसे काम करोगे तो नहीं करवा पाऊंगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट है हमारा ये, और ये मैंने पहले ही आप लोगों को बहुत बार बताया है। अगर किसी को स्टेप बाय स्टेप पूरा spoken english course फ्री में चाहिए तो मेरी वेबसाइट पे जाइएगा, English lovers की ये वेबसाइट है, यहाँ पर आपको 30 क्लासेस मिलेंगी और उसके साथ साथ सारे पीडीएफ भी वहीं पे मैंने लगा दिए हैं। और ये जो कोर्स चल रहा है इसकी भी मैं कल से पीडीएफ लगाना शुरू कर दूंगा वन बाय वन क्लास के साथ, ठीक है। तो आपको इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। प्लेलिस्ट में मत्था मारते हैं कई लोग तो नहीं मिलता, फिर कमेंट करते हैं बेचारे कि सर नहीं मिल रहा, नहीं मिल रहा। अब मैं हर किसी को तो प्लेलिस्ट का लिंक भेज नहीं सकता ना, इसीलिए मैं बता रहा हूं कि ये कर लो। और यहाँ आपको ना वेबसाइट पे बहुत सारा मटेरियल मिलेगा प्रैक्टिस के लिए, हजार डेली यूज English सेंटेंस, 500 वर्ड मीनिंग वोकैब के लिए, 500 वर्ब तीनों फॉर्म्स के साथ और मीनिंग के साथ भी। और जितने भी English ग्रामर के टॉपिक्स हैं, टेंसेज हो गया, फ्रेजेस हो गए, इडियम्स हो गए, ठीक है, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन हो गया, वो सारे आप लोगों को वेबसाइट पे मिलेंगे, ठीक है ना। तो याद रखना ये चीज बहुत काम आएगी। अब मैं बात करता हूं आगे। देखिए दोस्तों, कुछ जनरल रूल्स हैं अभी।
बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कुछ जनरल रूल्स हैं, वो क्या कहते हैं? सबसे पहले देखिए, अगर कोई भी शब्द हो, छोटा शब्द यानी कि स्मॉल वर्ड, स्मॉल वर्ड हो, स्मॉल वर्ड का मतलब ये होता है दोस्तों जो तीन वर्ड्स का या चार वर्ड्स का हो, ठीक है, जिन्हें बोलते वक्त सिर्फ एक बार ना हमारा मुंह ज्यादा हिले, बस कोशिश करो, सिलेबल वगैरह बताऊंगा तो शायद समझ नहीं पाओगे, ठीक है, तो ज्यादा मतलब बड़ा शब्द ना हो। तो अगर ऐसा आपको कोई भी शब्द मिले जिसके लास्ट के दो लेटर जो हैं वो आई ई हैं, तो क्या होगा, उसके साथ जब हम आईएनजी लगाने की कोशिश करेंगे तो आप वहां पर वाई जोड़ दीजिएगा अपनी तरफ से। क्या जोड़ दीजिएगा? आई ई हटा के वाई जोड़ दीजिएगा, तब आईएनजी आएगा। जैसे एल आई ई झूठ बोलना, इसके साथ अगर आईएनजी लगाएंगे तो ये बन जाएगा लाइंग। डाई यानी कि मरना, ठीक है, इसके साथ आईएनजी लगाएंगे तो यहां भी आई ई हटके ये बन जाएगा डाइंग। अब मुझे जल्दी से एक शब्द बताइए जो किससे खत्म होता है, आई ई से खत्म होता है, और उसके साथ मैं आईएनजी लगाऊंगा तो वो क्या बन जाएगा, वाई I N G. जल्दी बताओ, यहां पर बताओ मेरे को क्या आना चाहिए जल्दी से। अरे पढ़ाई करते हैं यार, प्रैक्टिस करते हैं, बात की चीजों के लिए कहां टाइम है, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी। नहीं नहीं, लास्ट के दो शब्द, टाई, वेरी गुड। ये क्या नाम है भैया? सार्थिक रघुवंशी, कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत सही जा रहे हो। यहां पर जो ध्यान दे रहा है ना वो बंदा जरूर कामयाब होगा अपने लाइफ में, ठीक है। टाई, टाई होता है बांधना, ठीक है, तो अगर मैं इसको कहता हूं बांधना तो ये क्या बन जाएगा, टाइंग। अब बताओ कोई और शब्द याद आ रहा है किसी को यहां पे? जल्दी से जल्दी से बताओ, मैं देखना चाहता हूं आप लोगों की जो थिंकिंग है वो कहां कहां तक जा सकती है, जल्दी से। बाय, ड्राई, नहीं नहीं नहीं, एंडिंग जो है वो आई ई से होनी चाहिए, बताइएगा। अरे वर्ब होनी चाहिए भाई। फाइल सही समय पर याद नहीं आता, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, आपके लिए ये होमवर्क की तरह रहा। आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा कि क्या आपको ऐसा वर्ड आता है, छोटा वर्ड जिसके लास्ट में आई ई आता हो और उसके साथ जब आप E N G, I N G लगाने की कोशिश करेंगे तो आई ई हटा के वो क्या बन जाता है, वाई I N G, ठीक है, वेरी गुड। तो चलिए नेक्स्ट क्या है रूल कि अगर मान लो आखिरी अक्षर वाई है, आखिरी अक्षर वाई है किसी छोटे शब्द का, और उससे पहले क्या है, उससे पहले कुछ भी हो हमें मतलब नहीं, तो हम उसका भी क्या करते हैं, सीधा आईएनजी लग जाता है और कोई चेंज नहीं होता, और कोई चेंज नहीं होता, ठीक है। यहाँ पर तो वाई हम जोड़ते हैं आईएनजी लगाते वक्त, लेकिन यहाँ पर क्या करते हैं, अगर वाई है तो हम कुछ ना हटाते कुछ ना जोड़ते, भैया वैसे का वैसा आईएनजी लग जाता है। समझ आ रहा है? वेरी गुड। चलिए फिर है नेक्स्ट रूल, ये कहता है अगर आखिरी के जो लेटर्स हैं वो क्या हो, बात सुनिएगा ध्यान से, आप लोगों को पता है 26 लेटर्स होते हैं अल्फाबेट में और उनमें से 5 हैं ए ई आई ओ यू, ये हैं वावल्स, उसके अलावा जितने बच गए वो सारे क्या हैं, कॉन्सोनेंट। तो अब आप ये कॉम्बिनेशन याद करो, अगर ए ई आई ओ यू आया और उसके बाद बचे हुए 21 लेटर्स में कुछ भी आता है तो अगर उसके साथ हम आईएनजी जोड़ने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, जो आखिरी का लेटर है वो डबल हो जाएगा, आखिरी का लेटर डबल हो जाएगा। एग्जाम्पल देखो, ये है पुट, पुट, तो ये यू क्या है, ये वावल है, ये टी क्या है, ये कॉन्सोनेंट है, इसके आगे आईएनजी लगा, ये बन गया पुटिंग। क्लियर है? वेरी गुड। फिर है बिगिन, ये आई क्या है, ये वावल है, ये एन क्या है, ये कॉन्सोनेंट है, आईएनजी लगाया, ये बन गया बिगिनिंग। अब आप लोग वर्ड बताइए कौन सा ऐसा वर्ड है जिसके साथ आप आईएनजी लगाते हो तो वो डबल लेटर बनेगा लास्ट का, लेकिन वावल और कॉन्सोनेंट ये होने चाहिए लास्ट के दो लेटर। जल्दी से जल्दी से लिख के बताओ कौन कौन सा आएगा। क्यूट नहीं होगा बेटा, कट होगा, कट होगा वो कटिंग, बिल्कुल सही है। कट जो है, यू क्या है हमारा, वावल है, टी क्या है हमारा, कॉन्सोनेंट है, इसके साथ आईएनजी लगाओगे तो ये बन जाएगा कटिंग। वेरी गुड। फिर क्या लिखा है, बाइकी, अरे नहीं ऐसे तो कुछ भी बना दोगे। वेरी गुड। रन, किसी ने रन लिखा है, बहुत सही, ये बन जाएगा रनिंग। और बताओ जल्दी से, गेट, गेटिंग, वेरी गुड, ठीक है। मैट का मैटिंग, अरे भाई रुक जा <laughs> मैटिंग कब से होने लग गया है, मीट होता है वो, है ना। लास्ट के दो अक्षर होने चाहिए बस, वावल और उसके बाद वो अपना, ड्राइंग नहीं होगा, वॉचिंग नहीं होगा। सेट, हाँ सेटिंग, ये सही है। चैट, वेरी गुड। देखो ऐसे बच्चे क्या करते हैं, वो चैट भी करते हैं लेकिन अपने काम के हिसाब से। तो अगर आप चैट के साथ आईएनजी लगाओगे तो क्योंकि ये वावल है, ये कॉन्सोनेंट है, ये क्या बन जाएगा, चैटिंग बन जाएगा। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। शूट, अरे वो अब आगे करेंगे। सिट, बहुत सही, सिट का लिखोगे तो ये बन जाएगा शिट, सिटिंग, सिटिंग नहीं भाई वो अलग होता है, सिटिंग। क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया।
अरे ऐसे ही बच्चे तो पसंद हैं हमें, ऐसे ही बच्चे पसंद हैं भैया, मेहनत करने वाले। तो देखो दोस्तों, अब आपको कॉम्बिनेशन पता चल गया, वावल और कॉन्सोनेंट अगर एक साथ आते हैं, आखिरी के दो शब्द हों, तो जो लास्ट का लेटर है वो डबल हो जाएगा और तभी उसके साथ आईएनजी आएगा। लेकिन अब अगर क्या हो, लगातार दो वावल हों, जैसे अभी मेरे एक भाई ने मीट बोला, एक ने शूट बोला, ठीक है, तो उसके बाद जो आखिरी जो लेटर है वो कॉन्सोनेंट हो और उसके साथ जब आईएनजी लगाएँगे तो कुछ भी चेंज नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि वो अपने आप में दो वावल पहले ही लेके आया है तो उसको जरूरत नहीं है। तो देखिए क्या बनेगा, shoot ING shooting, meet ING meeting, ठीक है, ग्रीट आईएनजी ग्रीटिंग। अब देखो ये जो वेट है इसमें जो ए और आई है ये दोनों क्या है दोस्तों, ये दोनों है वावल, इनके बाद कॉन्सोनेंट आया, आईएनजी लगाते ही क्या बन गया, वेटिंग, कोई बदलाव नहीं। अब आप मुझे एक ऐसे शब्द बताइए जिनमें कुछ नहीं बदलेगा, कुछ नहीं बदलेगा, दो वावल उसके बाद क्या आएगा, कॉन्सोनेंट आएगा, ऐसा शब्द दीजिए मुझे। नहीं भैया स्किप नहीं है। हाँ शाउट, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाउटिंग दिया किसने है, मैं सबसे पहले नाम भी लूँगा यार, नाम भी लेने जरूरी है, ठीक है, बड़े अच्छे जो बच्चे काम करते हैं। Beauty Chaudhary, Beauty Chaudhary very good, ठीक है, root very good, groom grooming, ठीक है, जीत <laughs> वीक, अरे ये क्या दे रहे हो भैया, वर्ब दो, वर्ब, क्रिया, क्रिया, ठीक है, शाउट, अरे सिंपल शाउट यार, ये तो हो तो गया शाउट, मेरे दिमाग में अब भी वही घूम रहा था। शूट, शूटिंग, ठीक है, और बिल्कुल बोलो बोलो, रीड, रीडिंग, कितना अच्छा शब्द है, इतना कॉमन, तभी तो कहता हूँ Spelling Mistake तभी दूर होंगी ना आपकी, जब आपको पता हो कि अगर रीड के आगे मैं आईएनजी लगाऊँगा तो ये बदलेगा या नहीं बदलेगा। यही पर्पज था मेरा आप लोगों को ये सारे रूल्स करवाने का, ठीक है। Reading very good, wearing, watching, watching कैसे आएगा इसमें, कहाँ है वावल, देखो बाकी की बात नहीं कर रहा, फील, फील, फीलिंग, है ना, हो तो गए, समझ आया, वेरी गुड। लाइक कर दो जो जिसको समझ में आ रहा है और जिसका मजा यहाँ पर दुगना हो रहा है। अब देखो कई बार क्या होता है, जो कोई वर्ड होता है ना उसका लास्ट का ई होता है वो हमें हटाना पड़ता है, ठीक है, ई लास्ट का हटाना पड़ता है। और उसके साथ हमें क्या जोड़ना हो, सफिक्स अगर जोड़ना हो वो क्या होगा, टी आई ओ एन अगर हो और लास्ट का ई हमारा क्या होता है, हट जाता है। जैसे कॉन्ग्रेचुलेट, टी आई ओ एन लगेगा तो ये ई बेचारा हट जाएगा, क्या बन जाता है, कॉन्ग्रेचुलेशन यानी कि शुभकामनाएं। फिर है मोटिवेट, मोटिवेट में भी लास्ट का ई हटेगा, टी आई ओ एन जुड़ते ही ये क्या बन जाएगा, मोटिवेशन। अब आप मेरे को एक ऐसा शब्द बताओ जो ई से खत्म होता हो और जिसके आगे टी आई ओ एन लगाएं तो वो ई हट जाए। अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाओ थोड़ा, बताओ बताओ जल्दी, कोशिश करो। Communicate, very good, communication, well done, बहुत बढ़िया। डिटर्मिन, वेरी गुड, डिटर्मिन होगा डिटर्मिनेशन, वेरी गुड, बहुत सही है, बहुत सही। जनरेट, जनरेशन, वो अलग हो जाता है। कंपीट, कंपटीशन, ये भी सही है, लेकिन सिर्फ ई वाला बताओ। मेडिटेट, ये आया ना वर्ड घूम के, मेडिटेट कितने कॉमन वर्ड हैं, सिर्फ ई हटेगा और आई ओ एन जुड़ जाएगा, ये बन जाएगा हमारा मेडिटेशन। मजा आ रहा है ना? अरे मजा आ रहा है क्या नहीं? चलिए, एजुकेट, एजुकेशन, देखो कितने बढ़िया बच्चे हैं। संतोष, वेल डन संतोष, इसी तरह से सीखोगे आप। अब है हमारा नेक्स्ट, अब कुछ साइलेंट लेटर्स के रूल कर लो भैया, ये बड़े काम आते हैं। ये साइलेंट लेटर्स के कर लो, ये आप कैसे वर्ड्स को प्रोनाउंस करते हो, और अगर आप सुनते हो इन वर्ड्स को तो अगर आपको ये साइलेंट लेटर्स की नॉलेज है तो आप Spelling Mistakes नहीं करोगे, गलतियां नहीं होंगी लिखने में, ठीक है, वेरी गुड। तो देखिए सबसे पहले अगर डी जो है वो साइलेंट होगा कब, अगर जी से पहले आएगा तो। तो जी से पहले डी आया है, ब्रिज, डी साइलेंट है। ब्रिडज तो नहीं बोलता ना कोई, कोई बोलता है क्या ब्रिडज? नहीं बोलता तो सही करता है। अब देखो अगर हम जज की बात कर रहे हैं तो जी से पहले क्या आया है, डी आया है, तो ये क्या बन गया, जज बन गया। इसी तरह इस शब्द में जी से पहले डी आया तो ये क्या हो गया, साइलेंट हो गया, ये बना नॉलेज, नॉलेज, ठीक है। नॉलेज कोई बोलता है क्या ऐसा? नहीं, तभी तो आप लोगों को पता चलेगा कि Spelling Mistake क्यों होती है। ये है पॉरिज, दलिया, दलिया को English में हम क्या बोलते हैं, पॉरिज। क्या बोलेंगे दोस्तों, पॉरिज। किसी के पास और कोई शब्द है ऐसा, जल्दी बताओ, जिसमें डी और जी साथ आते हों, जल्दी से बताओ। वसीम खान, एब्रिज, सर मुझे English नाहिर, क्या कह रहे हो भैया? अरे वाह, फ्रिज, बहुत बढ़िया भैया, ऐसे बच्चे बड़े पसंद है मेरे को जो शब्द ढूंढ ढूंढ के लाते हैं। एक्नॉलेज, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, शानदार।
शानदार। डी और जी बजट, अरे वाह बहुत सही। KP Subedi blogs good. Wasim Khan average, budget, नहीं नहीं हिना कुमारी ये नहीं आएगा इसमें। सर कैसे पता चलेगा कि वर्ड साइलेंट है? पंकज कुमार ये रूल है भाई, अगर कहीं भी आप देखो कि जी से पहले डी लगा हुआ है तो डी नहीं बोला जाएगा, यही तो मैं पढ़ा रहा हूं आप लोगों को। Hedge, very good very good, ठीक है। एज, अरे वाह बिल्कुल सही, एज। ये सब चीजें आप अपनी डेली लाइफ में देखते हो तो आपको अगर पता है कि भाई ऐसे साइलेंट होता है तो आपकी Spelling Mistake नहीं होगी दोस्तों, ठीक है, यही रूल है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट है कि अगर जो जी और के हैं, जी और के अगर वो एन से पहले आएंगे तो वो साइलेंट हो जाएंगे। एन से पहले अगर जी और के आता है तो वो साइलेंट हो जाता है। कैसे देखिए, एन से पहले जी आया, साइन, क्या बोला गया? साइन। साइगन नहीं बोला ना, सिगन बोला है किसने? गलत होगा, सिगन नहीं होगा, ये होगा साइन। अब ये दोस्तों क्या बोला जाता है, यहां पर एन से पहले जी आया है तो ये क्या हो गया, एन से पहले जी साइलेंट, असाइन, ठीक है, किसी को सौंपना, ठीक है, देना। फिर है ये एन से पहले जी आया है, ठीक है, इस्तीफा, रिजाइन। तो आपने कभी किसी को ये सुना बोलते हुए रिजाइगन, रिजाइगन नहीं बोलते ना। इसी तरह एन से पहले जी आएगा तो वो हमेशा साइलेंट होगा। अब एन से पहले अगर के आएगा वो भी साइलेंट होगा। कैसे देखिए, न्यू या ये नो कहते हैं ना, नो न्यू नॉन, तो वहां आपको पता चल गया एन से पहले के आया तो के साइलेंट है, नहीं बोला जाएगा। घुटना, नी, के साइलेंट हो गया। नाइफ, चाकू, एन से पहले क्या आया, के आया, तो ये भी साइलेंट हो गया। अब देखो रोजमर्रा में हम पढ़ते जरूर हैं इन चीजों को, स्पेलिंग भी लिखते हैं, लेकिन मिस्टेक कहां होती है, जब आपको ये रूल नहीं पता होते तब। तो अगर एन से पहले के आया है तो नहीं बोला जाएगा। अब ये होता है नीड, तो ये क्या, ये होता है गूंथना, गूंथना। जो आटा होता है ना, तो किचन में जब उस आटे को ऐसे ऐसे आप उसकी लोई बनाते हो ना, तो जो लोई होती है, आटा जो गीला होता है, उसके क्या बोलेंगे, जल्दी बताओ, मैं आज कुछ सीखना चाह रहा हूं। गीला आटा उसे क्या बोला जाता है, आप में से कितनों को आता है, बताओ जल्दी से बताओ। अरे थोड़ी वोकैब की भी प्रैक्टिस हो जाए भाई, साथ साथ हम कर क्या रहे हैं, English क्लास में English नहीं सीखेंगे तो क्या करेंगे।
बहुत बढ़िया तौफीक खान, आपने कोशिश अच्छी करी, लेकिन जो स्पेलिंग है वो इसकी गलत है। गूथना, हाँ गूथने की English होती है नीड, लेकिन क्या गूथा जाता है? आटा। अरे भाई गीला आटा, सिर्फ एक की अभी तक सही आई है। सुबोध कुमार राणा बिल्कुल सही, एक आई आई का भी सही था। देखा आप लोगों को नहीं आती ना स्पेलिंग, तभी तो गलतियां होती हैं। देखिए D O U G H, ये होता है गीला आटा। चलो आप मुझे ये भी बता दो, आटे को English में क्या बोला जाता है? आटे को English में क्या बोलते हैं, जल्दी से बताओ। बहुत बढ़िया, जल्दी से बताओ आटे को English में क्या बोला जाएगा। देखो ये घर में जो किचन में काम होते हैं ना, अगर आपको ये कई बार आप मम्मी को नहीं कहते कि मम्मी आटा गूंथ दिया आपने, चलो रोटी मैं बना देता हूं या बना देती हूँ, मम्मी की भी कभी मदद किया करो ना यार, है ना। देखो यहां पे बहुत लोगों की अभी भी मिस्टेक है, वो क्यों है? प्रोनाउंसिएशन अच्छे से नहीं सुनी। अब डो का मतलब हो गया, ये क्या बोला जाएगा? डफ नहीं होगा, डफली वाला डफ नहीं है, ये है डो, ये है डो, इसे बोला जाता है डो, ठीक है, गीला आटा। नीड, ये नीड, ठीक है, और ये डो हो गया, ऐसे लिखा जाएगा डो। अब आटे को हम क्या लिखते हैं? ये, लेकिन इसको प्रोनाउंस कैसे किया जाएगा ये पता है आप सबको? इसकी प्रोनाउंसिएशन होती है फ्लावर, जो फूल नहीं होता, हाँ जी बिल्कुल सही, इसको हम प्रोनाउंस करते हैं फ्लावर, यानी कि जो फूल होता है उसकी और आटा जो होता है उसकी प्रोनाउंसिएशन लगभग सेम है, सिर्फ क्या फर्क है? फर्क होगा आपकी स्पेलिंग में। तो आटा है उसकी स्पेलिंग आप यहां पर ध्यान से देखो, कभी आगे गलती मत करना, ठीक है, यहां पर ध्यान से आप देखिएगा। चलिए अब हम आते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट। अब मान लो अगर जी एच आप लोगों को कहीं पे दिखाई दे जाए, जी एच कहां दिखाई दिया? ये रहा, है ना। अब English का यही तो मजा है भाई, कहीं भी हम कुछ ढूंढते हैं, कुछ लिखते कुछ हैं, मिल कहीं जाता है। तो जी एच, ये देखो, ये जो है जी एच, ये यहां पे आ तो गया, लेकिन ये क्या है? ये साइलेंट है। क्या है ये? साइलेंट है। तो अगर मैं कहूं डो, तो ये जो जी एच है ये बोला नहीं जाएगा, ये सिर्फ डो बोला जाएगा। तो आप इसको क्या बोलो? डो। समझ आ रहा है? ये बोला जाएगा डो, और इसका मतलब होता है गीला आटा। तो यहां से आपको एक बात समझ आ गई। एक और बताता हूं आपको, टफ, यहाँ भी क्या है? टफ। ये एफ़ साउंड आएगी ज़रूर, लेकिन जो जी एच है वो यहाँ पे क्या है? साइलेंट है। समझ आ रहा है आप लोगों को? तभी इनफ। तो यहाँ पे जो ये लगातार दो आप लोगों के साउंड के बाद अगर कोई जी एच आता है, कई बार ये साउंड क्या देता है? एफ़ की, जैसे इनफ। तो ये जी एच हमेशा साइलेंट रहेगा, ये आप बात ध्यान रखिएगा, ठीक है? समझ आया? वेरी गुड। अब देखिए, अगर मैं बात करूँ जी एच कहीं पर आता है तो वो मोस्टली टी के साथ जब आएगा तो वो पूरा ही साइलेंट होता है, ठीक है दोस्तों? क्या होगा? जैसे यहाँ पर तो ये साइट बनेगा, ना कि सिट नहीं बनेगा। तो साइलेंट का मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल ही इसको भुला दो, ठीक है? इसमें एक जो वावल साउंड है ना वो डिफ्थोंग रहता है, लेकिन आपको सिर्फ़ इतना याद रखना है कि जी की साउंड नहीं आएगी, एच की साउंड नहीं आएगी, ठीक है? ये बन गया साइट, लाइट। तो ये ये एक्चुअली ना डिफ्थोंग होता है, तो मैं आप लोगों को साउंड करवाना नहीं चाह रहा था, ठीक है? ये एक अलग है, लेकिन आप इतना याद रखो, अगर जी एच कहीं पे आता है तो वो आई आई की साउंड मोस्टली देगा, अगर आखिर में टी है तो, ठीक है? साइट, लाइट, ब्राइट। अब ये देखो हाई, ये क्या है? बिल्कुल साइलेंट है। फाइट, यहाँ पर भी आई आ गया क्योंकि लास्ट में टी था, और ये जो है, ये जो है क्या हो गया? ये पूरा साइलेंट हो गया। तो अब आप में से कई सोचेंगे कि सर अभी अभी हमने करा था डो, तो यहाँ तो बिल्कुल ही साइलेंट हो गया, लेकिन यहाँ पर यहाँ पर भी बिल्कुल साइलेंट हो गया जी एच जो मैं करवा रहा हूँ। लेकिन अगर मैं बात करूँ टफ, तो ये साउंड दे रहा है एफ़ की। अगर मैं बात करूँ इनफ, तो ये भी साउंड क्या दे रहा है? एफ़ की। तो ये दोस्तों एक या दो इन आ, अपने एक्सेप्शन होते हैं, तो इनको आप जैसे ये बोले जाते हैं वैसे ही अगर याद कर लेंगे तो बढ़िया है। लेकिन ये जो रूल्स हैं ये हम इसलिए सीखते हैं कि 90% जो वर्ड्स हमारे होते हैं उनमें यही रूल्स अप्लाई होंगे। क्या होंगे? यही रूल्स अप्लाई होंगे। चलिए फिर हम बात करते हैं सी के बाद अगर एस के बाद अगर सी आता है तो क्या बनेगा भाई? देखिए जो सी है वो साइलेंट रहेगा अगर वो एस के बाद आया तो। अगर आप ये चीज याद रखोगे तो ये क्या होगा? साइलेंट होगा, सी इसमें साइलेंट होगा। जैसे एस के बाद सी आया तो ये साइलेंट हो गया, साइंस बन गया। एस के बाद सी आया, साइलेंट हो गया, सीन बन गया। अब एस के बाद सी आया, ये क्या बन गया? सीजर्स। इसीलिए दोस्तों आप बहुत गलतियाँ करते हो, जब आप एस के बाद सी आप लोगों को कहीं दिखता है तो कई लोग क्या करते हैं, कई लोग उसको स्कीजर्स भी बोलने लगते हैं, कैंची। एस के बाद सी जब भी आए तो सी साइलेंट होगा, ये ध्यान रखिएगा। एस के बाद सी जब भी आए साइलेंट होगा। डिसाइपल, और ये डिसाइपल क्या होता है? ये होता है शिष्य, शिष्य। और गुरु की English किसको पता है? जल्दी से हाथ खड़ा करो, गुरु की English कौन बताएगा मुझे? आज मैं चाहता हूं, देखो शिष्य की मैंने बता दी, शिष्य को English में हम कहते हैं डिसाइपल, ये होता है हमारा शिष्य, डिसाइपल बोलते हैं इसको English में। तो बताओ हम गुरु को क्या बोलेंगे? गुरु को क्या बोलते हैं English में? अरे English में बताओ भाई, टीचर नहीं होता, मास्टर भी नहीं होता ना, नहीं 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 नहीं, बैच तो सही है आपका, चलिए वेरी गुड। बताओ बताओ क्या आएगा? मेंटोर, नहीं नहीं मेंटोर भी नहीं होता। मेंटोर तो आपको कोई भी टास्क होता है ना, उसका आपका मार्गदर्शन करता है वो मेंटोर। गुरुदेव, अरे नहीं भाई, वेरी गुड। ये है मोटिवेशनल व्लॉग एजुकेशन फैक्ट, इन्होंने सही बताया है। प्रीसेप्टर, प्रीसेप्टर को हम कहते हैं English में गुरु, गुरु, ठीक है। तो क्या होगा? प्रीसेप्टर। तो याद रखिएगा दोस्तों, बहुत बढ़िया, मतलब जिसने बताया है बहुत सही है। आज के बाद आप ये चीजें याद रखें, क्योंकि यार काम तो आएंगी ही आएंगी ना, कॉमन सेंस की बात है। चलिए, तो हमने ये कर लिया, डिसाइपल हो गया, मसल, तो एस के बाद सी आया है तो ये भी क्या हो गया? साइलेंट। अब हमारा लास्ट का एक रूल बच गया जो हमें क्या कहता है कि ये कुछ एग्जाम्पल हैं, ये आप लोग इन्हीं जैसे वर्ड्स अगर आप देखेंगे तो आप लोगों को पता चलेगा। कैसे, ध्यान से देखिए। अगर कभी भी टी से पहले बी आएगा तो बी साइलेंट होगा। टी से पहले अगर क्या आता है, बी आता है तो वो साइलेंट होगा। जैसे डेट यानी कि कर्जा, फिर टी से पहले बी आ गया तो ये भी साइलेंट हो गया, ये बन गया डाउट। डाउट, डाउट बोलते हैं, डाबूट नहीं बोलते, यानी मतलब मैं बोल भी नहीं पा रहा हूं। तो हमेशा ये क्या रहेगा, साइलेंट रहेगा। अगर आपको ऐसे कोई और वर्ड्स पता है तो जरूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। अब अगर बी से पहले एम है तो वो भी साइलेंट होगा, जैसे कॉम, कंगा, ठीक है।
बी से पहले एम है, वो हमेशा साइलेंट होगा, ठीक है? लेकिन मेरे को इसकी कोई प्रोनाउंसिएशन बताएगा, इसको हम क्या बोलते हैं? मैं प्रोनाउंसिएशन सुनना चाह रहा था वैसे। हालाँकि ये जो है, ये अलग है, इसीलिए मैं इसके साथ ले आया, ये एक्सेप्शन है दोस्तों। वेरी गुड ठीक है? इसे हम बोलते हैं टूम टूम, ठीक है? तो याद रखिएगा, ये एक्सेप्शन है, ये इसकी तरह नहीं आएगा। तो बी से पहले एम आ गया तो ये बन जाएगा क्लाइम क्लाइम, ये एम नहीं रहेगा इसमें। इसी तरह दोस्तों, अगर आई के बाद एस आता है, आई के बाद एस आता है किसी वर्ड में, किसी वर्ड में तो उसे हम साइलेंट कर देते हैं। इसे क्या बोला जाता है? आइलैंड। क्या बोला जाएगा? आइलैंड। समझ आया? और ये क्या है दोस्तों? कूड़े को English में हम क्या बोल देते हैं? डेब्री। हम इसे क्या बोलते हैं? डेब्रिस नहीं होता, इसीलिए मैं कह रहा हूँ आई के बाद एस जो आता है वो साइलेंट है, तो ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा डेब्री। ये बहुत ज्यादा काम आता है आपके लिखने में भी और बोलने में भी आएगा, तो याद रखिएगा इस चीज को, डेब्री। अब देखिए दोस्तों, अगर एफ से पहले एल आएगा तो वो भी साइलेंट होगा, काफ। एफ से पहले एल आ गया, ये बन गया हाफ। इसी तरीके से एक रूल है कि एन से पहले अगर एम आता है तो वो भी क्या होगा? साइलेंट होगा। जैसे ऑटम यानी पतझड़, जैसे अगर एन से पहले, अरे ये एन साइलेंट है इसमें, एम के बाद अगर एन आएगा तो वो साइलेंट होगा, एम के बाद अगर एन आएगा तो वो साइलेंट होगा। इसे बोला जाता है डैम, इसे बोला जाएगा ऑटम। तो एम आएगा लेकिन एन लास्ट का साइलेंट रहेगा। अब लास्ट हमारा जो आज का रूल है वो क्या कहता है हमें, ये क्या कर रहे हो भैया? गल्फ इंफॉर्मेशन, गल्फ इंफॉर्मेशन आपने पांच क्या डाले हैं, ये सऊदी अरेबियन करेंसी आपने रिदम से डाल दिए, तो गल्फ इंफॉर्मेशन थैंक यू आप सबका, जो भी मतलब थोड़ा बहुत सोचता है। अरे वाह, चैट रेवेन्यू इतना ज़्यादा बढ़ गया भैया, इतने मेरे को आदत है नहीं, वैसे मैं कभी कहता नहीं हूँ लोगों को कि सुपर चैट करो या वो करो, लेकिन आज किया है। तो गल्फ इंफॉर्मेशन आपके पास और बहुत पैसे आए, ठीक है, ताकि आप ऐसे ही बिना बताए आ, सुपर चैट करते रहें। Thank you. तो देखिए दोस्तों, यहां पर अगर मैं बात करूं, आप अगर देखेंगे, अगर आई से पहले यू आता है, आई से पहले यू आता है तो वो साइलेंट होता है। यहां पर एक बात बताओ, कई लोग English में बिस्किट नहीं बोलते, बिस्कुट बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि उनको ये रूल नहीं पता, और वो लिखेंगे तो भी क्या लिखेंगे, बिस्कुट लिखेंगे, ना कि बिस्किट लिखेंगे। तो ये जो गलतियाँ हैं, ये जो गलतियाँ हैं, ये क्या हैं, ये हम नहीं करेंगे। अरे गल्फ इंफॉर्मेशन का मतलब कुछ नहीं है, उनका चैनल है, उन्होंने फॉरेन करेंसी से मुझे सुपर चैट किया है, जो कि एक सौ आठ रुपये कुछ ऐसा बनता है, ठीक है, तो उनका मैं धन्यवाद कर रहा था। चलिए, तो आई से पहले यू आ गया, तो आप क्या कहते हो, गाइड बोलते हो, है ना, तो वहाँ पर यू साइलेंट है। तो बिस्किट होता है, बिस्किट, बिस्कुट नहीं होता, क्योंकि जो यू है वो आई से पहले हमेशा साइलेंट होगा। इसी तरीके से अगर ई से पहले यू है तो वो भी साइलेंट होगा। जैसे हम मेहमान को क्या बोलते हैं, मेहमान को English में क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं गेस्ट, लेकिन जी यू होता है, ठीक है। तो आप समझ जाओ कि अगर कभी भी ई से पहले यू आएगा वो भी साइलेंट होगा। जैसे ई से पहले यहाँ पर यू आया है, ये भी साइलेंट है, गैस यानी अंदाजा लगाओ, ठीक है। तो आपको क्या सच में लग रहा है कि आज जो हमने ये इतना साइलेंट लेटर्स का हम जो ये बवाल किए जा रहे हैं, इससे आप लोगों को बहुत ज्यादा फायदा हुआ है? बताइए मुझे, फायदा हुआ आप सबको? सच्चे दिल से बताइएगा, मैं सुनना चाहता हूं। आज जितना भी Spelling Mistakes का हमने किया, शुरू से प्रोनाउंसिएशन से स्टार्ट करके फिर रूल्स हमने सारे किए, मैंने शायद ही कोई रूल छोड़ा होगा, और साइलेंट लेटर्स भी मैंने ऑलमोस्ट सारे कवर कर दिए, ठीक है। मजा आया सबको? वेरी गुड। चलिए दोस्तों, आप जब ये बोल देते हो ना तो सच में आत्मा, दिल, अंतरात्मा सब तृप्त हो जाती है। जितनी मेरी मेहनत लगती है ये PDFs बनाने में, आप तक पहुंचाने में, और एक घंटा लगातार बोल के आप लोगों को समझाने में, पढ़ाने में, तो जब आप लोग लाइक करते हो ना, तो सच बता रहा हूँ, औरों का पता नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा एक तरह से जीवन सफल हो रखा है। क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया भी था कि मैं बैंक की सरकारी नौकरी छोड़कर बैठा हूँ। बैंक में आज मैं स्केल थ्री ऑफिसर होता, या हो सकता है मैं चीफ मैनेजर होता, ठीक है, इस उम्र में मैं चीफ मैनेजर भी हो सकता था, या मैं मैनेजर भी हो सकता, मैनेजर तो आराम से होता। तो आप खुद सोचो, मैं सब कुछ ऐशो आराम त्याग के अगर टीचर बना हूं तो किसके लिए? आप सबके लिए, है ना। अगर मैं आप में से अगर पाँच या दस जिंदगी भी अगर मैं बदल पाया, यानी मेरी वजह से आप English सीख के अगर नौकरी लग जाते हो, तो मैं सच बात बता रहा हूं, इस पूरी दुनिया में या तो आपके माँ बाप खुश होंगे, और आपके माँ बाप के बाद अगर कोई खुश होगा तो वो आपका ये टीचर होगा या आपका गुरु होगा, ठीक है। तो आप सभी जितने भी मेरे शिष्य हैं, आजकल की नॉर्मल जो कहते हैं ना मॉडर्न उसमें दोस्त हैं मेरे, ठीक है, छोटे भाई बहन हैं, तो बड़ा अच्छा लगता है जब आप लोगों को मैं कुछ मेहनत से सिखा पाता हूँ तो, ठीक है। और मैं पूरी उम्मीद करूँगा आप सब भी ऐसे ही मेहनत करते रहिए, कोशिश करते रहिए, कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, सब कुछ आप लोगों के हाथ में है। बस एक जो वक्त है ना वो सही जगह इन्वेस्ट करो, ठीक है, कभी भी गलत मत करो, क्योंकि अब जो ये जिंदगी है आपके पास, ये वक्त दोबारा लौट कर नहीं आएगा, ठीक है। मैंने अपनी लाइफ में बहुत टाइम वेस्ट किया था, इसी वजह से 10 साल बाद मुझे दोबारा पढ़ना भी पड़ा, फिर मैंने यूनिवर्सिटी टॉप किया, गोल्ड मेडल लिया, पीएचडी में एडमिशन लिया, और तब जाकर मुझे कहीं सच में लगा है कि मैं अपनी लाइफ में कुछ अच्छा कर पाया हूँ। तो इसी तरीके से मैं आप लोगों की लाइफ में भी कुछ अच्छा करना चाहता हूँ, तो मुझे मौका दीजिए, मुझे उस काबिल आपने बनाया है, तो मेरी मेहनत को भी सफल बनाइए, ये मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगी। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, good night, sleep tight and keep learning. Bye bye everyone, take care.